कहा जाता है श्रीमत भागवत गीता सिर्फ एक धर्म के लिए नहीं है, बलके इसे धर्ती कहर इंसान को पढ़ना और समझना चाहिए, ताकि वो अपनी जिंदगी में सुख, शांती और सफलता को प्राप्त कर सके. भागवत गीता में कुल 18 अध्याय हैं और इन 18 अध्यायों में कुल 700 श्लोक हैं, जो सबी के लिए पढ़ पाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए आज किस बेहदी खास वीडियो में हम भागवत गीता के 111 विचारों के बारे में बात करने वाले हैं, जिनने जानकर आप अधिक से अधिक लाप पाना चाहते हैं, तो करप्याकर इसे हेड़फोन लगा कर शान्ती से सुने, तो चलिए जानते हैं श्रीमत भागवत गीता के 111 पावर्फुल विचारों को, श्रीकृष्ण कहते हैं कि मनुश्य को परिणाम के चिंता किये बिना, लोब लालच बिन एवम निस्वार्थ और निश्पक्ष होकर अपने करतव्यों का पालन करना चाहिए, जिस तरह प्रकाश की जोती अंधेरे में चमकती है, ठिक उसी प्रकार सत्य भी चमकता है, इसलिए मनुश्य को हमेशा सत्य की राह पर चलना चाहिए, जिस मनुश्य के अंदर ग्यान की कमी और ईश्वर में शुद्धा नहीं होती, वो मनुश्य जीवन में कभी भी आनंद और सफलता को प्राप्त नहीं कर पाता, जिस प्रकार मनुश्य अपने पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए वस्त्र धारन करता है, ठिक उसी प्रकार आत्मा पुराने व्यर्थ के शर पूर रहेंगे, उतना ही आप खुश रहेंगे, समझदार व्यक्ति जब संबंध निभाना बंद कर देता है, तो समझ लेना उसके आत्मसंबान को कहीं न कहीं ठेस अवश्य पहुची है, मोह उसी का करो, जिस पर आपका अधिकार है, जिस पर आपका अधिकार ही नहीं, उ उने दुबारा जन्म लेना नहीं पड़ता, प्रभुद्ध व्यक्ति के लिए गंदगी का धेर, पत्थर और सोना सभी समान है, आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के हजारों इंसान है, प्रेम सदेव माफी माँगना पसंद करता है, और एहंकार सदेव माफ या निक्षा पैदा होती है, और कामनाओं में विघनाने से करोध की उत्पत्ती हुती है, सदेव संदेह करने वाले व्यक्ति के लिए प्रसन्था ना इस लोक में है, ना ही कहीं और, कर्म वा फसल है, जिसे इंसान को हर हाल में काटना ही पड़ता है, इसलिए हमेशा अच् अच्छी हो जो होने वाला है वो होकर ही रहता है और जो नहीं होने वाला वो कभी नहीं होता है ऐसा निश्चय जिनकी बुद्धी में होता है उन्हें चिंता कभी नहीं सताती अच्छे कर्म करने के बावजूद भी लोग केवल आपकी बुराईयां ही याद रखेंगे इसलि ही करवाती है गीता में भगवान शुक्रिष्ण कहते हैं कि हे अर्जन अपने परम भक्तों जो हमेशा मेरा स्मरण या एक चित्तमन से मेरा पूजन करते हैं मैं व्यक्तिगत रूप से उनके कल्यान का उत्तरदाइत्व लेता हूं हे पार्थ जो लोग भक्ती में शुद्धा नहीं रखते वो मुझे प्राप्त नहीं कर पाते अतावे इस भौतिक जगत में जन मृत्यों के मार्ग पर वापस आते रहते हैं मौन सबसे अच्छा उत्तर है किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आपके शब्दों को महत्व नहीं देता बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो मजबूरियों को मत कोजो हर हाल में चलना सीखो किसी काम के चिंता करना ठीक है पर चिंता इतनी भी नहीं होनी चाहिए कि वह काम ही बिगड़ जाए अच्छी नियत से किया गया काम कभी व्यर्थ नहीं जाता और उसका फल आपको जरूर मिलता है सुर कृष्ण कहते हैं कि मैं किसी का भाग नहीं बनाता हर कोई अपना भाग या खुद बनाता है आप आज जो भी कर्म कर रहे हो उसका फल आपको कल प्राप्त होगा और आज जो आपके पास है वह आपके द्वारा पहले ही किये गए कर्मों का फल है मनुष्य नहीं उसके कर्म अच्छे या बुरे होते हैं जैसे मनुष्य के कर्म होते हैं उसे वैसे ही फल की प्राप्ती होती है तुम्हें सिर्फ अपने कर्म करने का अधिकार है किन्तु कर्म के फलों के तुम अधिकारी नहीं हो तुम ना तो कभी अपने आपको अपने कर्मों के फल का कारण मानो नहीं कर्म ना करने में आसक्त हो जाओ सही कर्म वह नहीं है जिसके परिणाम हमेशा सही हो अपितु सही कर्म वह है जिसका उदेश कभी गलत नहो संसार में कोई भी मनुष्य सर्वगुन संपन्न नहीं होता इसलिए कुछ कम्यों को नजर अंदाज करके रिष्टे बनाए रखे पूर्णता के साथ किसी और के जीवन की नकल करके जीने के तुलना में अपने आप को पहचान कर अपूर्ण रूप से जीना बहतर है जब भविश्य धुन्दला पढ़ने लग जाता है तब आपको अपने वर्तमान में ध्यान के अंदृत करने की आवश्यक्ता है कोशिश कर हल निकलेगा आज नहीं तो कल निकलेगा अरजुन के तीर सासद मरुस्थल से भी जल निकलेगा जीवन की सबसे बड़ी गलती वही होती है जिस गलती से हम कुछ सीख नहीं पाते जब हमारा मन कमजोर होता है तो परिस्तितियां समस्या बन जाती है और जब हमारा मन स्थर होता है तब परिस्तितियां चुनौती बन जाती है और जब हमारा मन मजबूत होता है तब परिस्तितियां अवसर बन जाती है मनुश्य की मानवता उसी वक्त नश्ट हो जाती है जब उसे दूसरों के दुखों पर हसी आने लगती है हे भारतवन्शी, शरीर में रहने वाले का वद्ध कभी नहीं किया जा सकता अता तुम्हें किसी भी जीव के लिए शोक करनी के आवश्रक्ता नहीं है समय यही सिखाता है कि जिन्दगी किसी का इनतजार नहीं करती और नहीं किसी के लिए रुख सकती है जिन्दगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है दर्द सबके एक जैसे हैं मगर हॉसले सबके अलग-अलग है कोई हताश होके भिखर जाता है, तो कोई संगहर्श करके निकर जाता है मनुश्य को अपने कर्मों से संभावित परिणामों से प्राप्त होने वाली विजएया, पराजये लाब या हानी, प्रसनता या दुख इत्यादी के बारे में सूच कर चंता से ग्रसत नहीं होना चाहिए यदि आप अपने गलतियों से कुछ सीखते हैं तो गलतियां सीड़ियां है और नहीं सीखते तो गलतियां सागर है नर्णे आपका है, चड़ना है या डूबना है समस्याएं इतनी ताकतवर नहीं होती जितना कि हम उन्हें मान लेते हैं कभी सुना है कि अंधेरे ने सुबा को होने ही नहीं दिया गलतियां ढूनना गलत नहीं है बस शुरुवात खुद से होनी चाहिए जरूरी नहीं हर बार आपके शब्दों को सही समझा जाए इसलिए कभी कभी चुप रहना ही जादा बहतर होता है जो जितना अधिक शांत होता है वो उतनी ही गहराई से अपनी बुद्धी का प्रयोग कर सकता है निन्दा से घबराकर अपने लक्ष को कभी न चोड़े क्योंकि लक्ष मिलते ही निन्दा करने वालों की राय बदल चाती है आपकी हार और जीत आपकी सोच पर नर्भर करती है इसलिए मान लो तो हार ही होगी और ठान लो तो जीत ही होगी सबसे समझदार और स्थिर बुद्धी वाला वही वेक्ती है जो सफलता मिलने पर एंकार में नहीं आता और विफल होने पर गम में नहीं डूपता प्रशंसा हो रही हो तो जादा सावधान रहने की जरूरत है जीवन में कभी भी किसी से अपनी तुलना मत कीजे आप जैसे हैं सर्वस्रिष्ट हैं मनुष्य अपने विश्वास से नर्मित होता है जैसा वो विश्वास करता है वैसा वो बन जाता है जिसने मन को जीत लिया उसके लिए मन सर्वस्रिष्ट मित्र है किन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए उसका मन उसका सबसे बड़ा शत्रू बन जाता है नकरात्मक विचारों का आना तय है परन्तु यह आप पर नर्बर करता है कि आप उन्हें कितना महत्व देते हैं हमेशा याद रखना बहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है जीवन में कुछ भी स्थाही नहीं है इसलिए स्वैम को अधिक तनाव ग्रस्त ना करें क्योंकि परिस्तितिया चाहे कितनी भी खराब क्यों नहों बदलेंगी जरूर संसार में परिशानी देने वाली की हस्ती कितनी भी बड़ी क्यों नहों पर भगवान की कृपा दृष्टी से बड़ी कभी नहीं हो सकती प्रेरना का सबसे बड़ा स्रोत आपके अपने विचार है इसलिए बड़ा सोचे और खुद को जीतने के लिए हमेशा प्रेरित करें जिसने मन को जीत लिया है उसने पहले ही परमात्मा को प्राप्त कर लिया है क्योंकि उसने शान्ती प्राप्त कर ली है ऐसे मनुस्य के लिए सुख दुख सर्दी गर्मी और मान अपमान एक जैसे होते है मुश्किले केवल बहतुरीन लोगों के हिस्से में ही आती है क्योंकि वही लोग उसे बहतरीन तरीके से अंजाम देने की काबलियत रखते हैं कोई कुछ भी कहें बस अपने आप को शांत रखो क्योंकि सूरज कितना भी तेज क्यों न हो समुद्र सूखता नहीं है जहां आपकी कोई कीमत नहीं वहां पर रुकना अनुचत है चाहे वो किसी का घर हो या किसी का मन जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ देता है तब कुद्रत कोई ना कोई उंगली पकड़ने वाला भेज देता है उनी का नाम काना है जो मन को नियंतरत नहीं करते उनके लिए वह शत्रू के समान कारे करता है हे अरजुन वैक्ती जो चाहे बन सकता है यदि वह विश्वास के साथ एक्षित वस्तू पर लगातार चिंतन करे सिर्फ दुनिया के सामने जीतने वाला ही विजेता नहीं होता बलकि किन रिष्टों के सामने कब और कहां पर हारना है या जानने वाला भी विजेता होता है जो लोग बुद्धी को छोड़कर भावनाओं में बह जाते है उन्हें हर कोई मुर्ख बना सकता है वक्त से पहले मिली चीज अपना मुल्य खो देती है और वक्त के बाद मिली चीज अपना महत्व मनुष्य को अपने कर्मों से संभावित परिणामों से प्राप्त होने वाली विजय या पराजय लाव यहानी, प्रसन्नता या दुख, इत्यादी के बारे में सोच कर चिंता से ग्रसत नहीं होना चाहिए आत्मा पुराने शरीर को वैसे ही छोड़ देती है जैसे मनुष्य पुराने कपड़ों को उतार करना एक कपड़े धारन कर लेता है जैसे जल में तैरती नाव को तुफानों से अपने लक्ष्टे दूर ले जाता है ठीक वैसे ही इंद्रिय सुख मनुष्य को गलत रास्ते की ओर ले जाता है आपका विश्वास एक परवत को भी खिसका सकता है लेकिन आपके मन का संदेह दूसरा परवत खड़ा कर सकता है हमारा खुद पर विश्वास होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हम अपने रास्ते पर खुद चलते है वक्त कभी भी एक जैसा नहीं रहता उन्हें भी रोना पड़ता है जो बेवज़ा दूसरों को रूलाते है अपने इक्षा शक्ती के माध्यम से अपने आपको नई आकरती प्रदान करे कभी भी स्वैम को अपनी आत्म इक्षा से अपमानित ना करे इक्षा एक मात्र स्वैम का मित्र होता है और इक्षा ही एक मात्र स्वैम का सत्रू भी अपनी पीडा के लिए संसार को दोश मत दीजे अपने मन को समझाओ तुम्हारे मन का परिवर्तन ही तुम्हारे दुखों का अंत है खुद को कमजोर कभी नहीं समझना चाहिए अगर आप किरते हो तोठने का प्रयास करो लड़ो पूरी निष्ठा से अपना कर्तब्य अपना कर्म निभाओ वाकि सब मुझ पर छोड़ दो हो सकता है हर दिन अच्छा ना हो लेकिन हर दिन में कुछ अच्छा जरूर होता है धैरे रखे कभी कभी आपको जीवन में सबसे अच्छा पानी के लिए सबसे बुरे दौर से गुजरना पड़ता है रोना बंद करो अपनी तकलीफों से खुद लड़ना सीखो क्योंकि साथ देने वाले भी शमसान से आगे नहीं जाते समय जब न्याय करता है तब गवाहों के आवश्रक्ता नहीं पड़ती है एक उपहार तबी असली और पवित्र है जब वहरदै से किसी सही व्यक्ति को सही समय और सही जगा पर दिया जाए और जब उपहार देने वाले व्यक्ति के दिल में उस उपहार के बदले कुछ पाने के उमीद ना हो सुन्दरता आपकी दृष्टी कोन में होती है किसी को कीचड में खिला कमल भी लुभाता है और किसी को चांद में भी दाग नजर आता है हे अरजुन जो कोई भी जिस किसी भी देवता की पूजा पूरे विश्वास के साथ करने के ख्षा रखता है तब मैं उसका विश्वास उसी देवता में द्रण कर देता हूँ उदय किसी का भी अचानक नहीं होता सूर्य भी धीरे धीरे निकलता है और उपर चटता है धैरे और तपस्या जिसमें है वही संसार को प्रकाशत कर सकता है हे अरजुन स्वर्ग प्राप्त करने और वहां कई वर्षों तक वास करने के पश्शात एक असफल योगी का पुना एक पवित्र और सम्रद कुटंब में जन्म होता है शब्द उतनी ही बाहर निकलने चाहिए जिने वापस भी लेना पड़े तो खुद को तकलीफ ना हो मन अशान्त हो तो उसे नियंतरत करना कटिन है लेकिन अभ्याद से इसे वश में किया जा सकता है एहंकार और संसकार में फर्क है एहंकार दूसरों को जुका कर खुश होता है संसकार स्वैम जुक कर खुश होता है सेवा सब की करो मगर आशा किसी से मत रखो क्योंकि सेवा का सही मूल्य इश्वर ही दे सकते हैं जब सत्य की असत्य से लडाई होगी तो सत्य अकेला खड़ा होगा और असत्य की फौज लंबी होगी क्योंकि असत्य के पीछे मुर्खों का जुंड भी होगा अकेले रहना तुम्हें यह भी सिखाता है कि वास्तों में तुम्हारे पास स्वेम के अलावा और कुछ भी नहीं जब परिवार के सदस्य अप्रिया लगने लगे और पराय अपने लगने लगे तो समझ लीजे कि विनाश का समय आरंब हो गया है क्रोध आने पर चिलाने के लिए ताकत नहीं चाहिए मगर क्रोध आने पर चुप रहने के लिए खूब ताकत चाहिए होती है जो आपका है वो आपको मिलकर ही रहेगा फिर चाहे उसे छीनने के लिए पूरी काइनात एक हो जाए दो प्रकार के वेक्ते सुनसार में स्वर्ग से भी उपर स्थित होते हैं एक वो जो शक्तिशाली होकर भी शमा कर देते हैं और दूसरे वो जो दरिद्र होकर भी कुछ दान करते हैं प्रेम शरीर या सुन्दरता को देख कर नहीं होता प्रेम हरदय से होता है जहां दो हर्दय मिल जाएं, वहीं प्रेम जन्म लेता है किसी भी व्यक्ति को अच्छे से जाने बिना, दूसरे की बाते सुनकर उसके प्रती कोई धारना बना लेना मुर्खता है अगर साफ नियत से मांगा जाएं, तो इश्वर नसीब से बढ़ कर देता है जो हुआ वो अच्छा हुआ, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, जो होगा वो भी अच्छा ही होगा मेरा, तेरा, छोटा, बड़ा, अपना पराया, मन से मिटा दो, फिर सब तुम्हारा है और तुम सब के हो जब भी विनाश होने का प्रारंब होता है शुरुवात वाणी के सयम खोने से होती है जीवन में सब कुछ खत्म होने जैसा कुछ भी नहीं होता हमेशा एक नई शुरुवात हमारा इंतजार कर रही होती है जीवन में यदि खुश रहना है तो अधिक ध्यान उस चीज़ पर दे जो आपके पास है उस चीज़ पर नहीं जो दूसरों के पास है उस दिन हमारी सारी परिशानिया खत्म हो जाएंगी जिस दिन हमें यकीन हो जाएगा कि हमारा सारा काम इश्वर की मर्जी से होता है विपत्ती में धैरे बैभो में दया और संकट में सहन शीलता ही सुरिष्ट व्यक्तियों का लक्षन है जो व्यक्ति सपष्ट और सीधी बात करता है उसकी बाणी कठोर जरूर होती है लेकिन वह कभी किसी के साथ छल नहीं करता जो अच्छा लगे उसे ग्रहन करो जो बुरा लगे उसका त्याग फिर चाहे वह विचार हो कर्म हो या मनुष्या बुराई बड़ी हो या छोटी हमेशा विनाश का कारण बनती है क्योंकि नाव में छेट छोटा हो या बड़ा नाव को ही डुबो देता है अपने परम भक्त जो हमेशा मेरा स्मरण या एक चितमन से मेरा पूजन करते हैं मैं व्यक्तिगत रूप से उनके कल्यान का उत्तरदाई त्व लेता हूँ जो दान बिना सत्कार के कुपात्र को दिया जाता है वह तमस दान कहलाता है परिवार और समाज दोनों ही बरबाद होने लगते हैं जब समझदार मौन और ना समझ बोलने लगते हैं आप वापस नहीं जा सकते और शुरवात को नहीं बदल सकते लेकिन आप जाहें वहीं से शुरू कर सकते हैं और अंत को अवश्य बदल सकते हैं जब उम्मीदें तूटने लगे, कोई रास्ता दिखाई ना दे, तो एक बार भगवत गीता की शर्ण